Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो आज हम डिस्कस करेंगे एक्सक्रिएशन एंड their elimination के टॉप ट्वेंटी MCQ, जो नीट के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। यूँ समझ लीजिए इसी में से कोई ना कोई क्वेश्चन जो है आपके एग्ज़ाम में आ जाएगा, इतना इम्पोर्टेंट है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए करना क्या है, टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है पिन किया हुआ रहता है कमेंट बॉक्स में। ठीक है, तो चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर वन है, which organ excrete urea in human body. Human body में इनमें से कौन ऑर्गन है जो यूरिया का एक्सक्रिएशन करता है? पहला ऑप्शन दिया है डाइजेस्टिव सिस्टम, गलत बात है। यूरिनरी ब्लैडर, गलत बात है। किडनी, लीवर, तो किडनी में तो फिल्ट्रेशन होता है, लेकिन यहाँ बोला एक्सक्रिएट की बात कर रहा है तो लीवर हो जाएगा, तो आपका राइट आंसर थ्री हो जाएगा। ठीक है, next, kidney tissue that are formed like cone are are known as, यानी कि किडनी में जो वो टिश्यू है जो कोन लाइक, जिसे हम बोलते हैं रीनल पिरामिड। देखो किडनी ऐसा होता है, किडनी है ये, ये है किडनी, और ये इसका जो है ये वाला रीजन मेडुला रीजन है, और आउटर रीजन को कॉर्टेक्स बोलते हैं। यहाँ पे कोन जैसा स्ट्रक्चर बनता है इस तरफ से, इस तरह से आठ से बारह, इसे बोलते हैं हम लोग मेडुला, यानी कि सॉरी रीनल पिरामिड। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, रीनल पिरामिड्स, यानी कि वो मेडुला रीजन में होता है। आंसर हो जाएगा three, renal pyramid. Next question number three है, dash are smooth muscles fibre tube that transport urine from the kidney to the bladder, यानी कि किडनी से यूरिनरी ब्लैडर तक जो यूरिन को ट्रांसपोर्ट करता है वो कौन सा स्ट्रक्चर है जो कि स्मूथ मसल्स फाइबर का बना हुआ, तो वो है यूरेटर। देखो ये है किडनी, ये है किडनी, यहाँ से यूरेटर के थ्रू जो है यूरिनरी ब्लैडर में जो है यूरिन को ट्रांसपोर्ट करता है, ये है यूरेटर। ठीक है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा टू नंबर। नेक्स्ट है कि the Bowman's capsule is found in, Bowman's capsule कहाँ पे होगा? तो देखिए किडनी का जो दो रीजन होता है, मान लिए ये वाला रीजन, इससे नीचे क्या है मेडुला, ये है मेडुला, और ये आउटर रीजन को कॉर्टेक्स बोलते हैं। तो कॉर्टेक्स में बोमेन्स कैप्सूल होगा, पीसीटी होगा, और मेडुला रीजन में जो है लूप ऑफ हेनले होगा, और डीसीटी कहाँ पे होगा, डीसीटी भी कॉर्टेक्स रीजन पे होगा। आपको अगर क्वेश्चन पूछता है कि डीसीटी बोले या पीसी पीसीटी बोले या बोमेन्स कैप्सूल बोले, वो सभी के सभी कहाँ पे होता है? तो कॉर्टेक्स रीजन में होता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कॉर्टेक्स, यानी कि एक नंबर सही है। Next, substantial amount of protein lead to excrete of. Protein से क्या बनेगा? यूरिया बनेगा, और यूरिया से वो यूरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यूरिया एंड यूरिक एसिड आपका राइट आंसर हो जाएगा, एक नंबर। ठीक है, नेक्स्ट देखो, dash is considered as basic functional unit of human kidney, यानी ह्यूमन किडनी का फंक्शनल यूनिट किसे बोलते हैं? तो वो होता है नेफ्रॉन। नेफ्रॉन को बोला जाता है किडनी का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट बोला जाता है। ठीक है, न्यूरॉन तो नर्वस सिस्टम का पार्ट है और न्यूरॉन्स का ही पार्ट होता है एक्सोन, इसमें एक्सोन भी होता है और डेंड्रॉन भी होता है। तो एक और चार नंबर तो पहले ही गलत हो गया। और सीलिया क्या होता है? सीलिया क्या होता है? सीलिया जो है वो सरफेस एरिया को बढ़ाता है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Two number. नेक्स्ट है द क्रेब, तो क्वेश्चन है the Krebs Hans Henseleit cycle is sequence of bio biochemical reaction that take place in. तो ये साइकिल देखो, ये तो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में है भी नहीं, तो आपको सीधा सीधा याद रख लेना है। जो क्रेब हैंसलेट साइकिल होता है वो लीवर में होता है। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका टू नंबर। नेक्स्ट देखो, Bowman's capsule is located in, भाई बोमेन्स कैप्सूल कहाँ पे होगा? तो कॉर्टेक्स रीजन में होगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, the dash is the point where two और three major renal calyces join together. वह पॉइंट बताओ जहाँ पे दो या दो से अधिक रीनल कैलिसेस ज्वाइंट होता है, तो उसे बोलते हैं रीनल पेल्विस। तो आपका राइट आंसर वन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, dash are tube made up of smooth muscles fibre that transport urine to the urinary bladder from kidney. Same question आ गया फिर, ये यूरेटर की बात कर रहा है, तो आंसर थ्री हो जाएगा।
नेक्स्ट है nitrogenous waste excrete through the urine in a human is. तो ह्यूमन बीइंग की बात कर रहा है कि ह्यूमन बीइंग में जो नाइट्रोजनस वेस्ट होगा क्या होगा, यूरिया होगा, अमोनिया होगा या यूरिक एसिड होगा। तो अमोनिया जो होता है, जो वाटर में रहने वाले जितने भी एनिमल हैं अमोनिया होगा, और लैंड सरफेस पर रहने वाले यूरिया होता है, यूरिक एसिड तो बर्ड्स वगैरह में होता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 4। Next, dash is a distin-, distensible hollow muscular sac like sac located in the pelvic just below the pubic bone. तो उ-, वो क्या होगा, बोमेन्स कैप्सूल की बात कर रहा है या यूरिनरी ब्लैडर की बात कर रहा है या यूरेटर की बात कर रहा है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यूरिनरी ब्लैडर, क्योंकि मस्कुलर सेक है, थैले जैसा स्ट्रक्चर है, होलो है क्योंकि उसमें यूरिन भरा हुआ रहेगा। चलिए नेक्स्ट है the synthesize most of the excretory compound in the human and is eliminated through. तो एलिमिनेट किसके थ्रू होता है, लीवर और यूरिन के थ्रू, किडनी और यूरिन के through, bile and bile juice या ऑल these above. तो आपका राइट आंसर हो जाएगा liver and urine. Next answer 1 हो गया। Next, dash is responsible for recovery of water and sodium chloride from the urine. यानी कि ये किस, मानी ये नेफ्रॉन का वह पार्ट जो रिकवरी करता है वाटर, यानी उसमें क्या होगा, रीअब्जॉर्प्शन होगा वाटर का, सोडियम का एंड क्लोराइड आयन का फ्रॉम द यूरिन। तो क्या होगा वो, बोमेन्स कैप्सूल या यूरेटर या लूप ऑफ हेनले। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा लूप ऑफ हेनले। नेक्स्ट, क्योंकि लूप ऑफ हेनले में ही काउंटर करंट मैकेनिज्म होता है, ठीक है। अगला है the dash are kidney tissue that are shaped like cone, यानी कोन जैसा होगा। तो ये भी है रीनल पिरामिड की बात कर रहा है, आंसर है 1 हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash are cells present in a Bowman's capsule that wrap around the capillary of the glomerulus. तो उसे बोलते हैं हम लोग क्या, जाइमोजेनिक सेल या एंटेरोक्रोमेफिन लाइक सेल, पराइटल सेल या पोडोसाइट। यानी ग्लोमेरुलस की बात कर रहा है कि dash are the present in Bowman's capsule that wrap around the capillary, तो यानी कि ये हो जाएगा पोडोसाइट। आंसर हो जाएगा 4।
नेक्स्ट है डैश यानी पोडोसाइट जो होता है बोमेन्स कैप्सूल के, बोमेन्स कैप्सूल के जो है इनर लेयर में होता है, ठीक है। ये वाला ऐसे देखो थोड़ा सा, ये इस टाइप से है बोमेन्स कैप्सूल, कप लाइक स्ट्रक्चर है। यहाँ पे इसमें जो सेल है वो है पोडोसाइट, यहाँ पे स्लिट बनाता है हल्का हल्का, ठीक है, जिससे क्या होगा, ग्लोमेरुलस से फिल्ट्रेट बोमेन्स स्पेस में आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है dash is a condition characterized by presence of red blood cell in the urine. अगर यूरिन में रेड ब्लड सेल आ रहा है तो इसके लिए कौन सा कंडीशन बोला जाएगा? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा haematuria, haematuria, option number two. Next है dash is a yellow pigment that is form after dead blood cell are processed in a liver. It also primarily responsible for the yellow color in urine. तो क्या हुआ, जेंथीन या यूरोक्रोम या कैरोटेनॉइड्स? तो आपका right two number urochrome, answer है two. Next, dash produces urea as a excretory substance in a human body. तो यूरिया प्रोड्यूस कहाँ होता है? तो आपको आंसर देखना है, किडनी में प्रोड्यूस होता है? नहीं, यहाँ पे तो फिल्ट्रेट होता है, यहाँ पे फिल्ट्रेशन होता है, यहाँ पे तो प्रोड्यूस होता है लीवर में, प्रोड्यूस होता है लीवर में। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा टू। नेक्स्ट देखो, dash is a network of tiny blood vessels located at the beginning of nephron. Nephron, nephron के बिगिनिंग में जो टाइनी ब्लड वेसल्स होता है उसे हम क्या बोलते हैं? रीनल कैस, रीनल कैलिसेस, या फिर उसे बोलते हैं रीनल पिरामिड, या बोमेन्स कैप्सूल, या ग्लोमेरुलस। तो ये होता है ग्लोमेरुलस। राइट आंसर फोर हो जाएगा आपका। ये देखिए, ये है आपका बोमेन्स कैप्सूल, और यहाँ पे क्या है, ब्लड कैपिलरी, यानी कि टाइनी ब्लड वेसल्स। इधर से एफरेंट आर्टियोल आएगा, इधर से इफरेंट आर्टियोल चला जाएगा, ठीक है, यानी कि एफरेंट से ब्लड आएगा और इफरेंट से एग्जिट हो जाएगा। जहाँ पे फिल्ट्रेट बनेगा, यानी स्टार्टिंग पॉइंट तो यहीं से हुआ ना, तो इसी को बोलते हैं हम लोग ग्लोमेरुलस। इस तरह से जो है 25 MCQ हम डिस्कस कर चुके हैं। आपको अच्छा लगे तो दोस्तों में शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you, thank you for watching.